A student noted the number of cars passing through a spot on a road for 100 periods each of 2 minutes and compiled data in the following table. एक स्टूडेंट है बेटा who is sitting beside the road road की साइड पे बैठा हुआ है, ठीक है? और वो वहाँ से कुछ कार्स और पास हो रही हैं और उनको ऑब्जर्व कर रहा है। और वो ऑब्जर्व करते वक्त क्या करता है कि वो कुछ पीरियड्स बना लेता है टू मिनट्स ईच के। जैसे आपके स्कूल में पीरियड्स होते हैं फोर्टी मिनट्स के टोटल एट पीरियड्स होते हैं। तो उसी तरह से बेटा उसने two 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 minutes each के पीरियड बनाए हैं और कितने पीरियड्स बनाए हैं? हंड्रेड पीरियड्स। अब मान लो किसी पीरियड में 56 कार पास होती है तो वो किसको, उस पीरियड को किसमें डाल देता है? नंबर ऑफ़ कार्स में जो 50 टू 60 वाला ग्रुप है उसमें डाल देता है, ठीक है। अब मान लो अगर किसी पीरियड में, दो मिनट वाले पीरियड में से 30 कार पास होती है तो उसको 30 टू 40 वाले ग्रुप में डाल देता है उस पीरियड को। तो ऐसे करते करते इसका ये डाटा बेटा टेबल बन जाता है, कंपाइल कर लेता हूँ डाटा को in the frequency distribution table, ठीक है। जब वो बन, टेबल बना लेता है तो कुछ इस तरह का टेबल फॉर्म होता है, लेकिन उसमें दो फ्रीक्वेंसी हमें मिसिंग दी हुई है उस टेबल में से, एक्स और वाई, और वो मिसिंग फ्रीक्वेंसी हमें फाइंड करनी है। और उसके लिए हमें फाइंड करने के लिए हमें mode of the data given है, कितना गिवन है 44, और टोटल ऑफ फ्रीक्वेंसी भी गिवन है 100। तो बेटा अब इसमें हम दो इक्वेशन बनाएँगे, two equation, linear equation two variables बनाएँगे, ठीक है। तो वो कैसे बनेगी? फर्स्ट इक्वेशन बनेगी फ्रीक्वेंसी वाले कॉलम से, इसमें हम ये फ्रीक्वेंसी को ऐड करके इक्वल टू 100 लिख देंगे। तो पहले हम वेरिएबल वाली फ्रीक्वेंसी लेते हैं लाइक एक्स, और दूसरी मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाई, यानी कि एक्स प्लस वाई, और फिर कांस्टेंट टर्म को ऐड कर लो लाइक 7, 13, 15, 10, 14 और 8 को, इन सबको ऐड करके बेटा 67 आएगा, plus 67 is equal to 100। अब क्या होगा कि x प्लस वाई इधर आएगा, अब 67 को हम 100 के साथ शिफ्ट कर देंगे, 100 माइनस 67। अब x plus y is equal to 33, ये हमारी इक्वेशन 1 कंसीडर होगी। नेक्स्ट हम यूज करेंगे मोड के फॉर्मूला का। मोड का फॉर्मूला यूज करने से पहले बेटा हमें मॉडल क्लास पता होनी चाहिए। अब मॉडल क्लास जनरली अगर हमें मोड फाइंड करना होता तो हम हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी देखते हैं, जैसे इसमें हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी 15 है तो हम मॉडल क्लास 30 टू 40 ले लेते हैं, लेकिन अभी हम नहीं, इसको 30 टू 40 को मॉडल क्लास नहीं मान सकते जब तक, क्योंकि हमें x और y जो है ना मिसिंग फ्रीक्वेंसी है। हो सकता है y की वैल्यू या x की वैल्यू 15 से ज्यादा आ जाए, उस केस में मॉडल क्लास बदल जाएगी ना, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी भी चेंज हो जाएगी। 15 के बजाय मान लो यहाँ पर y में हमारा 18 आ जाए तो उस केस में मॉडल क्लास 40 टू 50 हो जाएगी। तो मॉडल क्लास हम हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी देख के इस question, पर्टिकुलर question में डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो उसके लिए बेटा हमें देखना होगा मोड कितना दिया है। मोड question में हमें 44 दिया है। अब हम देखेंगे मोड कौन से क्लास इंटरवल में लाई करता है, किस क्लास इंटरवल के बिटवीन में लाई करता है। तो it lie between 40 to 50, 40 to 50। तो मॉडल क्लास हमारी 40 टू 50 हो जाएगी। अब बेटा मोड तो हमें पता है कितना है, 44 हम लिख लेते हैं। एल होता है lower limit of the modal class. अब मॉडल क्लास कौन सी आई बेटा, 40 टू 50, तो इसकी लोअर लिमिट क्या है, 40 है, क्योंकि अपर लिमिट 50 है तो लोअर लिमिट 40 होगी। तो 44 is equal to 40। और एफ वन क्या होता है, F one is the frequency of the modal class. Modal class 40 to 50 है, उसकी फ्रीक्वेंसी एफ वन होती है, यानी कि एफ वन किसके इक्वल है यहाँ पर, वाई के। तो इधर हम एफ वन की जगह वाई लिख देंगे। Minus F O, F O क्या होता है, frequency of the class before the modal class. F O जो है ना बेटा, frequency of the modal class से पहले वाली फ्रीक्वेंसी। मॉडल क्लास कौन सी है, 40 टू 50, उसकी वाई है, तो उससे पहले वाली फ्रीक्वेंसी, बिफोर वाली फ्रीक्वेंसी कौन सी होगी, एफ ओ होगी। और वो कितनी गिवन है इस question में, 15। देखो बेटा मॉडल क्लास 40 टू 50 वाई हो गया, और उससे पहले वाली क्लास की फ्रीक्वेंसी क्या है, 15, तो एफ ओ हो जाएगा minus 15 upon two F one. F one तो वाई है, तो टू इंटू वाई यानी कि two Y. F O, F O हम डिटरमाइन कर ही चुके हैं 15। अब बेटा एफ टू क्या होता है, frequency of a class after modal class. Modal class के बाद वाली फ्रीक्वेंसी, मॉडल क्लास के बाद वाली फ्रीक्वेंसी कौन सी है बेटा, मॉडल क्लास 40 टू 50 है, यानी कि वाई उसकी फ्रीक्वेंसी होगी, उसके आफ्टर कौन सी फ्रीक्वेंसी आ रही है, 10 आ रही है ना, तो ये बेटा एफ टू हो जाएगी, और वो कितनी है, 10। F two is equal to 10 है इस question में। और इंटू एच, एच क्या होता है बेटा, class size. Class size mean class interval में कितने का डिफरेंस है, ईच क्लास इंटरवल में 10 का डिफरेंस है, तो 10 माइनस 0 10, 20 माइनस 10 10, तो सब में 10 का ही डिफरेंस है, तो क्लास साइज 10 हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा बेटा, जो ये 40 है इसको आप 44 के साथ शिफ्ट कर दोगे, यानी कि 44 माइनस 40 is equal to, इधर क्या बचेगा, ये पूरा टर्म, यानी कि इसको आप ऐसे लिखना y minus fifteen और ये, ये एक इसमें आएगी ब्रैकेट में और इन 10 अलग से लिखना है, ठीक है। तो y minus fifteen upon Two y minus fifteen minus ten कितना हो जाएगा? Minus minus plus, minus minus क्या होता है बेटा? प्लस होता है। Fifteen plus ten twenty five, two y minus twenty five into ten. अब इसको आगे सॉल्व करें तो बेटा ध्यान से समझना कैसे होगा ये। Forty four minus forty, forty four minus forty four होता है। फोर्टी फोर में से अगर फोर्टी माइनस करेंगे तो फोर आएगा, is equal to y minus fifteen upon two y minus twenty five multiply by ten. अब बेटा टेन को हम y और फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करा देंगे क्योंकि यहाँ पर ये ब्रैकेट में है, तो four is equal to ten y minus one fifty, ten y minus one fifty upon two y minus twenty five. Now next step होगा बेटा क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको इसके साथ और इस टर्म को इसके साथ। और जब हम वन को ten y minus one fifty से मल्टीप्लाई करेंगे, वन को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो तो नंबर इटसेल्फ आता है, तो हमारे पास आ जाएगा ten y minus one fifty is equal to four into bracket में two y minus twenty five लिखेंगे। फाइन। नाउ अब इसको सॉल्व करना है वाई के लिए बेटा। अब फोर को टू से मल्टीप्लाई करो, eight y, four into twenty five hundred और प्लस माइनस माइनस हंड्रेड। अब लाइक टर्म्स एल एच एस में वाई वाली टर्म हम एल एच एस में ले लेते हैं, ten y minus eight y is equal to minus hundred plus fifty plus one fifty sorry, और ten y minus eight y two y हो गया, two y is equal to और minus hundred plus one fifty, minus plus minus one fifty में से हंड्रेड माइनस करो फिफ्टी आएगा और साइन ग्रेटर का तो फिफ्टी। सो वाई की वैल्यू रहेगी बेटा हमारी फिफ्टी अपॉन टू, यानी कि वाई हमारा ट्वेंटी फाइव आ गया। अब वाई की वैल्यू बेटा ट्वेंटी फाइव आ गई। अब हम क्या करेंगे, next step will put the value of y in equation one. Equation one क्या आती बेटा, x plus y is equal to thirty three, इसको यहाँ कॉपी कर लो, x plus y is equal to thirty three. अब x को ऐसे रहने दो, y की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फाइव ही है ना, ट्वेंटी फाइव है, तो is x plus twenty five is equal to thirty three. So x की वैल्यू क्या रहेगी, thirty three minus twenty five. So finally x is equal to कितना हो गया, एट हो गया, यानी कि x is equal to eight, missing frequency x eight के इक्वल हो गई और मिसिंग फ्रीक्वेंसी y किसके इक्वल होगी बेटा, ट्वेंटी फाइव के।